अदानी ग्रुप ने शेयर गिरवी रखकर जिस कर्ज को उठाया था उसमें से 2.15 अरब डॉलर का कर्ज वापस कर दिया है। साथ में कर्ज का जो ब्याज था उसको भी चुका दिया गया है। इसके अलावा पिछले साल अंबुजा सीमेंट को खरीदने के लिए लिया गया 70 करोड़ रुपए का कर्ज भी चुकाया जा चुका है। सोमवार को अदानी ग्रुप की तरफ से जानकारी दी गई। अदानी ग्रुप के इस बयान के बाद मंगलवार को ग्रुप की अधिकतर कंपनियों के शेयरों में उछाल देखने को मिला। निवेशकों का भरोसा जीतने के लिए अदानी ग्रुप का पूरा फोकस अपने ऊपर लदे हुए भारी कर्ज को उतारना है। आप बीते तमाम मनी सेंटर याद कीजिए जो हमने अदानी ग्रुप पर फोकस करके किए थे, और हमारी शुरुआत से हमने आपको एक ही बात बताई थी कि अदानी ग्रुप का जो सबसे बड़ा मर्ज है वो इन पर लदा कर्ज है। सर, इस मर्ज का कितना इलाज अदानी समूह अब तक कर पाया?
अडानी समूह ने अपने शॉर्ट टर्म कर्ज को क्लीन कर लिया, करने की कोशिश की है। और जैसा हम लगातार बता रहे हैं, सर शुभम ने आपको बताया कि अडानी समूह ने सबसे पहले जो शेयरों के बदले कर्ज लिया था उसे चुकाने की कोशिश की। दरअसल शेयरों के अगेंस्ट फाइनेंसिंग अडानी समूह के पूरे बिजनेस का डेट फाइनेंसिंग का सबसे बड़ा हिस्सा थी। शेयरों की कीमत ऊंची थी, उसे ले जाकर एक एसेट के तौर पर बैंकों के सामने रखा जाता था और उनसे पैसे लिए जाते थे और उसका इस्तेमाल पूंजी के तौर पर होता था। अडानी समूह ने करीब करीब दो दशमलव छः पाँच बिलियन डॉलर के प्रीपेमेंट शेयर बैक लोन्स के कर दिए हैं और इसके अलावा चूंकि अंबुजा सीमेंट के लोन विदेश के बैंकों से ले गए थे उनको चुका दिया है। अडानी समूह की तरफ से दावा किया गया, ये तर्क दिया गया कि अब उसका जो ईबिडा टू डेट रेशियो है, यानी कर्ज और उसके और उसकी कमाई का रेशियो है, वो करीब 2.81 टाइम्स है, यानी ईबिडा का दो दशमलव आठ एक गुना कर्ज कंपनी के पास है और कंपनी का मानना है कि उसकी कंफर्टेबल पोजीशन है कर्ज के मामले में जिस स्थिति में, और इसके अलावा कंपनी का कैश फ्लो भी इंप्रूव हुआ है। अब यहाँ से कर्ज के एक मोर्चे पर थोड़ी राहत मिलती दिखाई देती, जो शॉर्ट टर्म कर्ज हैं, जो बैंक जो स्टॉक्स के बदले लिए गए थे। स्टॉक्स की कीमत लगातार गिर रही थी, इसलिए कंपनी के पास कोई और विकल्प नहीं था कि वो इन कर्जों को वापस चुकाए और अपने स्टॉक्स छुड़ा ले, नहीं तो इन, हाँ, तो एसेट्स जो जिन एसेट्स के बदले ये कर्ज लिए गए थे उस एसेट्स की ही कीमत गिर रही थी। अब बात शुरू होती है बॉन्ड्स की। वो बॉन्ड्स जिन्हें अब इस साल के बाद चुकाया जाना है, शॉर्ट टर्म बॉन्ड्स भी हैं जिनको इस साल जुलाई अगस्त के बाद चुकाना है, कुछ अगले साल मार्च में देनदारियां आनी है। अब वहां के लिए पूंजी जुटाने की कोशिश शुरू होगी। तो अब निगाहें इस बात पर होंगी कि दूसरी पूंजी जुटाने की जो प्रक्रिया है वो कितने कर्ज को लेकर जाती है, और इसके लिए अडानी समूह अपनी इक्विटी बेचने की तैयारी कर रहा है। इसके लिए तीन कंपनियों की इक्विटी और हिस्सेदारी बेचने की बात की जा रही। अपनी हिस्सेदारी बेचकर अडानी समूह जो पैसा चुकाए उठाएगा उससे कर्ज चुकाया जाएगा। पूरा पूरा आ, का पूरा घटनाक्रम एक महत्वपूर्ण तथ्य की तरफ इशारा करता है कि अडानी समूह के पास अभी विस्तार योजनाओं के लिए न तो पूंजी है और न तात्कालिक तौर पर ऐसे संसाधन होंगे कि वो अपनी बड़ी विस्तार योजनाओं पर क्षमताएं बढ़ाने पर काम कर सके, क्योंकि पहला चरण शॉर्ट टर्म कर्ज का था जिससे उभरने की कोशिश जारी है, उसमें कुछ हद तक सफलता मिली। अब जो लॉन्ग टर्म और मीडियम टर्म कर्ज हैं उन्हें चुकाने के लिए कंपनी को अपनी इक्विटी बेचनी पड़ेगी। जब ये प्रक्रिया पूरी हो जाएगी तब कंपनी अपनी नई परियोजनाओं, बड़ी परियोजनाओं में निवेश करेगी। हम आपको बराबर मनी सेंट्रल में बता रहे हैं कि अडानी समूह किन किन कारोबारों से अपने हाथ पीछे खींच रहा है, किन किन कारोबार में में अपने अपने पोर्टफोलियोज को रिस्ट्रक्चर या उसका पुनर्गठन कर रहा है।